नमस्कार दोस्तों आप सभी का सुनातन सपन फल में बहुत बहुत स्वागत है अभिनंदन है सपने में पकोडे देखना क्या फल होता है क्या अर्थ होता है इस वीडियो में बताएंगे अगर आप सपने में पकोरे खाते हैं या तलते देखते हैं तो इन सपनों का क्या आर्थ है क्या मतलब है आखिर सपने क्यों आते हैं सपने में देखे गए पकोरे के सपन फल के बारे में आपको जानकारी देने से पहले आप कुर्पया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आप पकौडे देखते हैं, तो समझ जाएं आपके जो भी आने वाले कारी हैं, जो आप कारी जो कर रहे हैं, जिसमें आप अपने सफलता प्राप्त करने की उम्मीद लगा रखे हैं, तो उसमें आपको निश्ची सफलता मिलती हैं, आपको अगर धन की समस्या चल रही है, से जल्द दूर होगी आवसुस्त होगे सपने में पकोड़े खाना और दोस्तों को खिलाना ये पेहद सुपस उपना होता है आपको किसी कारे में सफलता मिलती है या किसी तरह का अतरिक तलाफ प्राप्त होता है जिससे आपको खुसी मिलती है सपने में पकोडे तलते देखना सपने में पकोडे तलने का अर्थ है कि आपको अभी और कड़ी महिनत करनी है क्योंकि अधिक सफलताएं प्राप्त करने के लिए आपको और अधिक महिनत की आवसित आ है सपने में पकोरी तलना या बनाना ये संकेत करता है कि आप सही दिसा में हैं सही रास्ते पर हैं आप आगे चल कर सफलताएं प्राप्त करेंगे सपने में पकोरी खाना या देखना ये संकेत करता है कि आप सफलता के करीब हैं जल्द आपको सफलताएं मिलेंगी खुशियां प्राप्ध होगी आपके घर परिवार में खुशि का माहौल बनेगा और आपको खुशि होगी तो सपने में देखे गए पकवरी का सपना हर प्रकार से सुब और अच्छा फल देने वाला होता है तो हमारे द्वारा देगे जानकारी आपको कैसे लगी और कृफियां हमारे चैनल को सस्काइब अवस्ट कर दी और चिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सस्काइब किया है वीडियो सेर किया है और लाइक किया है उन सभी दोस्तों का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद हमारा वीड देखने के लिए आप सभीकार धन्यवाद नमस्कार